लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और रेल आइटिन को प्रेस करें ओम नमाशिवाय ओम नमाशिवाय मजार बर्क गिरे लाख आंधियां उठें वो फूल खिलके रहेंगे जो खिलने वाले हैं कि उता ये कि अपसिए्टS को सब्सक्राइब करें कि स्कास्ट अपूलाक एंगे हैं ठाल जो ठम लंग, तोल जो रहा, तोल जो जुज़ दिन्हों का रहा इना, जुछ नो जुज़ जुछ, जुछ शुछ वाई नो जुद लाइं इना, जुछ जुछ बचैनल यहायदाMusic हुआ है झाल जाल लुझ साथा हुआ है नमस्ते मालकेन। कैसे हो राम सिंग। ठीक हूँ, आप छेलिए मैं समान लेकर आता हूँ नमस्ते बेंजी, आप कौन है। मैं भी यह जानना चाहती हूँ, तुम कौन हो। यह घर मेरा है। मैं ठाकुर साफ की पत्नी हूँ, किया आप बक्वास करती हूँ। यह क्या कहे रही यह, यह ठीक कहते है अब तुम हमारी पीवी नहीं। नेलिमा हमारी पीवी है. लेकिन सारे समाज के सामने तो आपने मुरसे शादी की थी। वो हमारी एक भूल थी, जो हमने एक चोटे Dra改ी जवानी पर तरसखा कर। अब हमें तुम्हारी जुरूवत नहीं, तुम जा सकती हो लेकिन आप तो जानते हैं, आप इस दुनिया में मेरे पिता जी भी नहीं रहे मैं कहा जाओगी, मेरा नहीं तुमने बेटे का ख्याल कीजे, वो कहा पनेगा, कैसे पनेगा हमें क्या बता, बल जाएगा किसी गंदी नाली में, इसे घर से बाहर निकालो, शेर से खवर्तार जो मुझे किसी ने हाथ लगाया, मैं इस घर में मालकीन बनकर आई थी और जाओंगी भी तो इस्दत के साथ ठाकुर साथ, आप भले मुझे अपनी पत्नी नह बाले लेकिन मैंने आगनी के साथ फेरे फिरकर आपको अपना पती माना है मैं सारी जिनकी आपकी लंबी उमर के लिए प्रात्ना कर रोकी भगवान आपको खुश रखे, हमेशा सुखी रखे ताली चरण जी, पानी पे लिए कहते हैं बाप का घड़ा भरते ही फूट जाता है लेकिन ठाकूर का घड़ा कब से भर के बह रहा है पता नहीं कब फूटेगा ठाकूर हमारे बलिदान को खुदकशी समझता है आज पांच जीन से आप भोखरताल पर बैठे हैं हमारी कौन सी शर्ट मानी है उसने उसे हमारी क्या परवा है उसे क्या मालो कि रोज मजदूरी करके खाने वाले मजदूर के घर में चूला कैसे जनता होगा बापू अभी तक नहीं आया मा वो आजकल रोज देर से आते हैं तुम दोनों सोर जाओ मा मैं बापू को लेकर आता हूँ नहीं मैं लेकर आऊंगा उन्हें तुम छोटा है चल सोजा मैं चोटा हूँ तो क्या है मैं किसी से डृता नहीं मैं जाऊंगा नहीं मैं जाऊंगा तुम दोनों लड़ो मत, जाओ, तुम दोनों ही जाओ, पर ज्यादा देर मत करना, अपनी बापो को साथ लेकर आना अजे काली चरण जी मित्र कहा हो, मालिक कितने चिंती थे तुम्हारे लिए, मुझे कहा कि जाओ अभी बुला के लाओ बड़ी जल्दी ख्याल आया थाकुर को, क्यों बुलाया है, लो बोलो, अरो भाई मालिक है, आपके लाप के लिए ही बुलाया होगा चंदन लगा के भाईयो, तुम लोगों में से कोई दो आदमी मेरे साथ चलो, अगर ठाकुर साब की कोई शर्त हुई, तो आपस में सला करके हमें वहीं फैसला करना होगा आप क्या फेसला करेंगे, फेसला तो ठाकुर सामने पहले कर रखा है, सिर्फ आप अकेले चल के सुन लीजिए जाओ काली चरण जी, आप हमारे नेता हो, हमें आप पर पूरा भरोसा है, आप जो कुछ भी करोगे हमारी भलाई के लिए करोगे हाँ, हाँ, ठीक है, अगर आप लोग मेरे साथ हैं, तो मैं भी आपको वचन देता हूँ, कि मैं तूट जाओंगा, लेकिन जुकूँगा नहीं, बोलो काली चरण, क्या तकलीफ है तुम्हरी, अकुर साब, आप के जंगलों की कटाई करते करते हम लोगों के आधी उमर कट ग नहीं, आपके गोदाम तो आनाश से भर गया है, पर आपने हमें खाने के लिए बरपेट रोटी भी नहीं दी, विस्की पियोगे? जी नहीं, आपके नौकरी में सालों से आंसू जो पी रहा हूँ, हमारे पास तुम्हारे आंसू पूछने के लिए खास रूमाल है, ये लोगा, धाकुर साब, आपने मुझे समझा उती की बात करने के लिए बुलाया था, हम बात नहीं, फैसला करते हैं, और ये फैसला हमने पाँच हजार रोपा में कर दिया, ये सिर्फ तुम्हारे लिए लोग, अच्छा, तो आप मजदूरों के साथ मेरे वफादारी खरीदना चाहते हैं, तुम्हारी अपने घर आपने बच्चों के साथ कोई वफादारी नहीं, तुम्हे दो बच्चे हैं, पिछले दस दिन से तुम्हारे घर में सिर्फ एक बार चूला जल पाया है, वो सब लेकिन आप कुछ और चलेगा ठाकुसाब, तुम हमेद हम की दे रहे हो, जी नहीं, मैं आपको चताव नहीं दे रहा हूँ, आपको होशियार कर रहा हूँ, तिया अगर आप मजदूरों की मजबूरी, उनकी तकलीफें, उनके दुखदर्द से मूँ फेरेंगे तो, तुम उनके दुखदर्द की जिन्दा मत करो, वो हम दूर करतेंगे, तुम अपने बाल बच्चों का दुखदर्द दूर करो, ले जाओ यो रुपए, और उनको भर पे खाना दो, और उन सब को भूखे मरने दो, खाकुसाब, आपके इन नोटों में जिनका पसीना झांकता है, जिनके खून से निकली ये शराब पीकर आप जूम रहे हैं, जिनकी हड्डियां खुला खुला कर आप अपने हवेलियों के लिए मट्टी और कारा बनाते हैं, मैं भी उनमें से एक हूँ, ये नोट तो क्या, आप अपनी सारी दौलत भी इन कदमों पे रखेंगे, तो ठोक ही है, शराब का नशा नहीं देखा, अगर हम नशे में आ गए, तो हम सब को मिटा के रखतेंगे, हम को मिटा सके ये जमाने में दम नहीं, हम से है जमाना, जमाने से हम नहीं बंधू के तेवर ठीक नहीं लगते सरकार चंदन लगाके, अब क्या होगा? अब वही होगा जो हम चाहेंगे, कलवा क्कुमम पमली ए्म के पिलो गजाए मली अहीं मुझा झाहें जेखकी खीजाँ हाँ कर दो पराओ को पुआ हाँ वहाँ अर्ड़ करना थे मिल्या लड़ा बसाओ प्राव कि अर्टन एप प्रड़ा है तो खुबिए तो खुबड़ हां झाल कर दो झाल झाल हुआ है जो लड़की ऐसे खतरनाग घोड़े को काबू कर सकती है उसे काबू करने के लिए मेरा लड़का ठीक चुला तुम नहां को है का बारायो मारो होने वाला दमात तीन मैंने हो लगेंगे अब बिल्डिंग कॉंट्रेक्ट का काम ही कुछ ऐसा है बिटी सदकार छूड़ती ही नहीं विचारी को एक कॉंट्रेक्ट और मिला तिन रात विचारा मिट्टी सीमन्ट पत्थों में लगा रहता है लंजीत तुमसे कोई मिलने आया है आता हूँ पहली बात ठाक और अभी तक ये समझता है कि तुम लंदन वह और दूसरी बात तुम्हारी रहाई में सिर्फ तीन मैंने बागी है इन दोनों कोई ऐसी हरकत परत करना जिससे तुम्हारी सजा बढ़ गया है क्योंकि ठाक और क बेटी के साथ मैंने तुम्हारी शादी तेह करती है यह हुई न कुछ बात टड़ी अब ऐसा लगता है कि आप सच मुझ मेरे बाप है एक बार शादी हो जाए फिर देखना आपकी शानों शौकत कैसे वापस आती है अब बेटे ठाक और के पास करोणों है तस राक से जाद तो जमीन का लगाना आता है अच्छा तब तो हमारे लिए लगानी बाहुत है अरे नहीं जिन्दगी में कुछ भी बहुत नहीं होता है अखलमंदी इसी में है करोणों पे नजर रखो ठीके डैट शादी हो जाने दीजिए फिर देखिए मेरी नजर कहां कहां जाती है लगान के साथ साथ ठाकुर के खेतों का अनाज भी अपना ही होगा देख चा रहा है उठा ले अपने हिर्से का अनाज चंदन लगा के तो या कीजिये मुनीम जी इस बार फसल बहुत कम हुई है अगर तीन ही से आप उठा ले जाएंगे तो मेरे बच्चे भूकों मर जाएंगे आपको इनन ही जानों का वास्ता है मुनीम जी वाईयो सुन लो अरे वास्ता भी दिया तो इन नंगे भूकों का अब आप ही बताईये मैं क्या इसके साथ में अन्याय कर रहा हूं अरे भाई आखिर ठापूर साब का हकी मांग रहा हूं ना शेरू देख क्या रहे हो उठा लो सम्मान नाइम उन्होंने कड़कती धूब म अपना जिसम जलाकर यह अनाच पैदा किया है कि इस अनाच करे कि एक दाना गंगु के पसीने से नहाया है इसे सिंचने में गंगु के खून कि एक पूंद खुश कुई है इस पर सर्फ गंगु का अधिकार और किसी का नहीं है मुनिम लो भाईयों तुन लो फसल के लिए पीज उधार दे तो ठाकुर बेल खरीदने के लिए नकत रिकम उधार दे तो ठाकुर और फसल कट जाए तो अधिकार गंगु का मित्रवर अगर इतना ही अधिकार दिलाने का शोके तो करशे कुद क्यों नहीं चुका देते अरे जिस खाते में सर्फ जमाहीं जमा लिखा ह वो गर्जा तो भगवान दी नहीं चुका सकता मुनें शिवा पाकुर के काम में दखल देगा तो पच्टाएगा बच्टाएगा वो जो घरीब के मुह से निवाला चिनेगा तुम लोग मुझे यहां इसकी थमकिया सुनवाने के लिए लायो चननल लगा के उठाराम जा द लगता है तुम लोग लाट्री के भाशाई समझते हों आओ जाओ जाओ सब्ड़ हुआ माजी, अपना अनाज कर ले जाओ शीवा, आज तो तुने बचा लिया लेकिन ठाकूर का सुलूम एक बेकाबू खड़े की तरह है घबराओ मत माजी, अपने पास भी लगाम जुर्दार है इडिया ज़िए, भोड़ा क्यों पकड़ा? लगाम की जगा तो मुझे तुमारे बाल पकड़नी चाहिए थी खबरदार जो मुझे छुआ क्यों? छूत की बेमारी है अगर मेरी माँ को कुछ हो जाता, मैं तुम्हें यहीं जिन्दागार देता जानते हो किसे बात कर रहे हो? कोई भी हो, लड़कियों इसलिए छोड़ देता हूँ फिर कभी इस बाजार में घोड़े पे बटकर आई तो मैं तुम्हें घोड़े से बांद कर वापस मिचते हूँगा जाने दी शीवा, चल, घर चल शीवा, आजकल तु बहुत लड़ाई जगड़े करने लगा है मैंने सुना है, आज समिंदार के आदमियों से भी मा, मेरे सामने कोई गहरों पर सुल्म करें यह मैं देख नहीं सकता तु क्या सारी दुनिया से दुश्मनी मोल लेगा मैं तो तेरा मुदेख का जिन्दा हूँ बेटा सुहाग लुट गया दुसा बेटा था, वो तो बचपन में ही बिछड़ गया नजाने कहां है करो कर दो झाल. हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 हु हुआ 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 है हुआ हुआ है कर दोखिस? किसने मेदा दोसका अचार किसने मेदा दोसका अचार गर इन कर दो कर दो तेरे नाम की दिवानी सुन जिल बर जानी सुन सतर न मेरी जानी तेरे नाम की दिवानी सुन जिल बर जानी अजय कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ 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 है मैंने चीज वही दी कल भर मेशो ना बन जाओं की मैं शर में दी और में चितनी नशी ले अपने ज़री दी जिसनी की चत कर दी मैंने चीज वही दी मैंने हार न मानी मैंने धिल पर ठाली तुन कदर न मेरे जानी ना जाने न जाने न जाने न जाने न जाने तुन कदर ना की दिवानी मैंने दिल बड़ जानी मैंने जाने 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 की तुन कर दोताओ मेरे सबन का प्याला, है ठल जने बाला तेरी इस पे रुखी दे, उजे मा ने गिडा ऐसे पत्तर जिन से पहले पड़ा नहीं पाला मेरे सबन का प्याला, है ठल सने वाला तेरी इस पे रुखी ने, तुझे मा ने गिडाला मैं आग तो फानी, तुन जिल बर जानी तुन कदर न मेरे जानी, ना जाने ना जाने ना जाने ना जाने तुन जिल बर जानी मैं तुन का जाने कुड़ा थे, तुन का जाने तुन जानी करन, तुम्हारा नाम है, काम बोलू, तुमने मेरे दोस्त, मेरे पाटने पिन्टो कुछ जो गोली मारी है, अगर मैं उसकी जान नहीं लेता, तो कानून उसे माट डालता, तुम्हारे दोस्त की जान बेकार नहीं गई, उसकी माट से जो पैसे मिले हैं, उससे गरीबों का कुछ फादा तो हुआ। करन, ये सब काम तुझे एक न एक दिन जेर भिजवा देंगे। वरजिश करने के क्या जरूर थी, प्यार का काम प्यार से होने दे। तेरे प्यार के ये तरीका मुझे पसंद नहीं है, शर्म ले आते हैं तुझे। अरे शर्म तो औरतों का जेवर है। और तु उसी जेवर को पहनाने के बजाए उसे उता लेना चाहता है। लोग तुझे गरीबों और मासमों का मदलगार बोलते हैं। तेरे नाम के साथ दान वीर करन का नाम जोडते हैं। और तु लुटेरा बनना चाहता है। अपने नाम को इतना नीचे गिराना चाहता है। सुनी, तेरी बातों में बहुत तम है। आज तु ने मुझे अपने ही नजरों में गिरने से बज्जा लिया। लेकिन मचे खलत ना समझता है। मैं क्या हूँ। ये दोपरवाला ही जानता है। अपने तु ने तु ने तु ने हमारा साज व सामान देखा ही नहीं। अगर देखेगा न तो भागेगा यहां से। चला हमारा जूता दे। अ यह कंडक्टर। अरे। यह विच्छों और सापों को हमारा जूता मिलता है सूने के लिए। यह कंडक्टर। यह ले खेल। नीचे उत्रो। क्या नीचे उत्रो। साम नीचे तो हम एक बार उत्रे थे हावाई जहाज से। एरपोर्ट पे पहूंचे हवाय जाहस का पेट्रोल खतम हो गया पेट्रोल खतम हो गया हमने धनकनी से दर्वाजा पकड़ा हैसे खोला अपना दायपायर बाहर निकाला और हम कूद गए और तालिया बज गई थी तालिया आप थे वहाँ, नहीं आप नहीं थे वहां. तुम जचत में क्या कर रहे थे हॉं? हम जचत पर सो रहते तुम बस के टिकेट के 12 रूपय 80 पसे दे दो अरे, सफ़र के पैसे क्यों दें, अमने सफर किया ही नहीं हुम तो धरसल दरख पर सो रहे थे दरख पर सो रहे थे, करवटली नीचे गिरे, उसके बाद आपकी बस हमें लेके चले गए, एक तो आप हमें अपने घर से इतनी दूर लाते हैं, उसके बाद आप टिकेट भी मांगते हैं बस में सफर के है, टिकेट पैसे देने पड़ेंगे हम टिकेट के पैसे नहीं देगे क्योंकि हमारे पयसे नहीं है कहां करते हूँ यहां क्या नौकरी की तलाश में आये हो अजी साहब यहां नौकरी क्या करेंगे हम नौकरी तो एक बार की थी हम ने दिल्ली में कौन से आफिस में बड़ा लिशान दफतर था लंबा चोड़ा दफतर था कता रही कता ने थी वहाँ पर कता रही क्या मिलता था वहाँ गालिया गालिया आ सरकार का और काम ही क्या है गालिया देना कौन सी सरकार अरे जिसकी वज़ा से हमने वो नौकरी छोड़ी नाम उसका थ अगर तुम्हें कोई चीज की तकलीफ हो, तो रामभरो से होटल में आ जाना। शुक्रिया। मगर तुम यहां काम क्या करोगे। अब जब यहां आ गये हैं तो कोई ने कोई काम तो करना ही पड़ेगा। और भगवान कोई ने कोई सर्फियर हैं तो हमसे मिला ही देगा। कितना है बदनसीम जफर्दफन के लिए दोक जमीन भी नमिली कुव यार मेँ। उसे नहीं मिली थी लेकिन आपको मिल सकता है मकान। हमें हफते भर के लिए कोई मकान चाहिए। हफते भर के लिए। हफते भर के लिए हो या साल भर के लिए। यहां के गली-गली कुछे-कुछे कोने-कोने से हम वाकिफ है। लेकिन किराया आपको हफते भल का पेशगी में देना पड़ेगा। आप जगर तो दिखाईए। देख, ये घर मैंने तेरे लिए बनाया माँ। मेरे लिए? हाँ, अम उस पुराने घर में आप नहीं रहेंगे। नहीं बेटा, हम वहीं रहेंगे। मैं जानती हूँ बेटा, ये घर तेरे प्यार से रंगा हुआ है। पर कभी उस घर की दिवारे, मेरी ममता, मेरे सुहाग के उजाले से रोशन हुई थी। तेरा बड़ा भई उसी घर से जुदा हुआ था। और मुझे पूरा विश्वास है, वो जब भी लौटेगा, वही लौटेगा। और जब तक वो नहीं लौटता, मैं इस नए खर में नहीं रहूगी। ये कॉटेज किराए पर मिल सकता है। ये, हाँ, जरूर मिल सकता है, क्यों नहीं मिल सकता, ये तो मेरी मौसी का है। मौसी का? आप यहीं रुकिए है, मैं जरा मौसी जी से बात करके आता हूँ। यहीं रुकिएगा, जरूर मिल जाएगा। अगर खाली हुआ तो, अब मौसी। मौसी। मौसी देख तो कौन आया है मौसी मैं आया हूँ तेरा बेटा एकबाल हाँ मौसी मही हूँ आउँ अरे आरे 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 आप सब कहा जा रहेंगे पहले मुझे अंदर जाने दीजिए बात करने दीजिए किसे मा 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 मौसी मेरी मौसी से मेरी मौसी अंदर है आपको देखेंगी तो भड़क जाएंगी मौसी को लाल रंग अच्छा नहीं लगता आप यही रुकिए मौ अरे कहां गाब हो जाता है रे मौसी मैं कुछ लड़कियां लेके आया हूँ लकडियां अरे लकडियां क्यों लाया रे कमबखत तू जानता है मैं लकडियों का चूला नहीं जलाती हूँ यह तो पहचान की लड़किया है मौसी बस यहां साथ दिन के लिए रहना चाहती है और साथ दिन का पूरा हजार रुपए देने को तैयार है अरी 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 आप क्या कर रही हैं अगर मौसी ने आपकी सूरत देख ली तो सीधा किराय डबल कर देंगी मगर एक हजार आप कितना दे सकती ज्यादा से ज्यादा पांच सो दे दीजे लेकिन मौसी अरे मौसी मेरी है, मैं मौसी को पांच सो में पटा लूँगा आप यूँ कीजिए अपना सामान वगरा ले आईए ये मकान आपको खाली मिलेगा मगर मौसी कहां आजाएंगी अरे मौसी वहीं जाएगी जहां मैं जाओंगा मैं आपसे कहता हूँ न आप यहां आजाएए बिल्कुछ इंकामत कीजिए उसके बाद आप गाईए नाचिए, मौज मनाईए बस एकबाल के गुन गाईए ये लीजिए ये रूपाई 10 तारिक तक पहुँच जाएगे ना हाँ हाँ पहुच जाएगे पंदर रुपया मनेडर भेजने की फीस और 475 मिलाकर कुल होगा ये 490 ये बाकिके 10 बहुत है दोनों वक्षी रोटी हो जाएगी साफ है, पानी भी साफ, हाथ भी साफ दरसल बात ये है कि इस होटल में सफाई का बहुत ख्या लखा जाता है वो देखिए मेनेजर साब, मक्षियों का सफाया कर रहे है बड़ी सफाय से सफाया हो रहा है बाड़िया खाने में क्या है? सब कुछ है, आप क्या खाएगे? मटर पनीर है? मटर पनीर क्यों? बात दरसल ये है कि ग्राकों की सेथ का ख्या लखना हमारा पहला असूल है मटर का सीजन नहीं और डबबे का मटर हम खिलाते हैं नहीं पनीर? पनीर दरसल दूद को फाड़ कर बनाया जाता है और चीर भाड़ पर हम विश्वास नहीं करते आप जरा हम पर विश्वास कीजिए हमारे पास कुल दस रुपए हैं जेब में अब दस रुपए में आप हमको बढ़िया खाने खिला दीजिए दस रुपए में तो दो बक्ता खाना आ जाएगा मैं काम करता हूँ आपके लिए दाल लाता हूँ खाओ दाल जेडी निपे नाल आखिला दो अब भी लादो हाँ दबा तीन रुपए के नी तेरा रुपए गयाती है जाओ जाओ दस रुपए हो लेके ओ देदो ना मेरी मा बहुत बिमार है मेरे पास पैसे नहीं है जाओ जाओ दस रुपए हो लेके ओ पेटे मा बहुत बिमार है तेरी हाँ ले भाई बच्चे को दबा देदेना कहां जारे साहब खाना निखाएंगे नहीं उस्तार भूक नहीं भूक नहीं अब पैसे नहीं मैंने सब देख लिए आप जोसा हम दर्द हमारे यहां से बिना खाय चला जाए तो हमें बहुत अफसोस होगा आये खाना खाये नहीं यार भूक नहीं आपको इस गरीब की कसम नाम क्या है तेरा फकीरा नाम रखता है फकीरा दिल का बहुत हमीर है तो चल इकबाल इकबाल उटो सुबा हो गई सुबा तो एक बार हुई थी अरे भाई वाकी सुबा हो गई लो चाए पीनो नीद अच्छी हाई राज सर्दी कुछ ज्यादा थी सर्दी सर्दी तो हमने देखी थी सर्दी ऐसी सर्दी कडाके की सर्दी सब कुछ व्यादा हो रहा था एक आद्मी छे फूट लंबा गया वापस आया तीन फूटता बलक ли पहोने तीन पुटता सब कुछ ज्यादा आदा इधा हाथ आदे पेर आदे, नाक आदी, होट आदे, आदा आदा सब कुछ हो गया था, बलकि बहुत सी चीजे तो ऐसी थी, जो कि बिल्कुल ही गायब हो गए थी, धूंडने से नहीं मिली, आप थे मार, ने, आप नहीं थे मार, चाय पीलो, चाय पीने से पहले में जरा कर लो, जल्दी करो, इससे पहले छुड़की घुसल खाने में जाए, तुम पहले घुजाओ, और नाना हो तो नाभी लेना, तुम' से जाओ, तुम' से घुछ तुम' से घुछप।्झने से नहीं में जल्दी करे हेरा अंता का है ए आया कि अरे अंता है कि मुद्भ पूछ भी जिए यहुछा होसलिए होता kya तौलिया नहीं मिला क्या पुछते खाक सर्से लेके पैर तक पढ़ा कसी न है पफीना था क्यों क्या पानी इतना करिमता करें सबकुछ सब कुछ, मैं चलता हूँ तहां जाते हो, मैंने चाय मंगा लिए भी और तुहारे लिए भी नहीं जाने दो बेटी, यह है इकबाल इस शहर में नयने आया है और इकबाल, यह है हमारी छुटकी इनसे मैं मिल चुका हूँ कैसे? मुझसे कब मिले हो? आम नहीं, वो मिलने मिलने वाला मिलना नहीं मैं बज़ गया था मैं आपको देख चुका हूँ क्या देख चुके हो? देखने वाली चीज कौन नहीं देख़ेगा? क्यों रामबरोसी जी? बिलकल, बिलकल छुटकी, तु ख़ले-ख़ले क्या देख रही है? देखने वाली चीज देख रही है और क्या चीज तो हमने देखी है सहाब चीज तो हमने देखी है सहाब गलत जगा तो नहीं आ गया घर तो में लई है कर में तो यही तो मैं पुछना चाहता हूँ तुम लोग कौन हो और इस मकान के अंदर कैसे आए तुम यहां भी अच्छा तो यह सब तुम्हारी साजिश है कैसी साजिश हमने पांच सो रुपे देकर मकान किरावर लिया है देखे यह मकान में अपनी मा के लिए बनवाया है मज़दा चाहना मिम्साब क्यूंके मुझे सर्फ अच्छी चीज़ें चाहखने का शौक है आईये आईये वो रहा शिवा सौत पंजी आप शिवा आज तक तेरे खिलाफ जितनी शिकायतें आई पंचायत ने उन पर इसलिए ध्यान नहीं दिया क्योंके तुने हमेशा गरीबों की मदद की है और हमेशा करता रहूँगा लेकिन आज जो तुने ठाकुर की बेटी के साथ किया क्या क्या मैंने कोई मेरे घर में जबर्दस्ती घुसाएगा क्या मैंसा बहान नहीं निकलूँगा इसने जल्मद सुक्ष है अब गोति आज को पान पर पेर की ठोकर कर अगर तुम्हारी बहु बेटियों को हत लगागा तो तुम क्या कर लोगे इस साले बदमाज को मारो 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 जिसने भी माद का दूद्प्याई सामने आजा कर दूद्प्याँ दूद्प्याँ कर दो कर दो हुआ यह सच है जजजव कि मैं गुनागार है मेरा कसूर स्रीफ इतना है कि मैंने वो रुपय सरकारी खजाने में जमा ना करके गरिबों धूकों और बिमारों में बांग दिये इनसाफ करने वाले अगर इससे गुना समझते हैं तो हाँ मैं गुनागार है मुझे सजा दीजिए बादाल एक सब्सक्राइब को छी महीने कैद बामुशकत की सजा देती है आप यह सम्हाल के बड़े भाइ हिम्मद सामने वालों में भी होती है अच्छा तुझ में हिम्मत है आसमा लो उच्छ बताओ उच्छ रच्छ रच्छ अट लेगो इन्हें और टाल दो लाग अलग सेल में चलाप और चलाप अपने जेलर से कहना ये तौफा हमें पसंद आया ऐसे मर्दाना जेवर हमें अच्छे लगते हैं सुनो ये चावी लेते जाओ वरना जिन्दगी भर यही पड़े रहोगे यहां नमबर है रहे तेरा 706 तभी अल्ला तो इस पर महरवान था परना अब तक मर गया होता बड़े भाई किसे की दुआये तेरे काम आ गई परना मज़ा आ जाता अभी नहीं चोटे भाई मज़ा तो उस दिन आएगा जिस दिन तुम भार निकलोगे मैं उस दिन के इंतासार करेंगा यह तुमने क्या किया उन मज़दूर के पैसे रख Iya मैं क्या करता मेरे हात में खुजली हो रही ठी यो गलत रहे इसमें अरे बहुर जो पैसे उसने मजदूरों को देने के लिए दिया दिये जो पैसे उसने मेरी आवाज बन के लिए वो मैंने आपने पास रख लिए अब समझी तुम इतनी अच्हे-चे कपड़े पहन कर हो डो में कैसे जाते हो तुझे चलना है लेकिन मेरे पास वैसे कपड़े नहीं है अरे तु एक बार इशारा करके देख मैं तेरे लिए कपड़ों की मिले खुलवा दूँगा तु चल शाम को तयार है ना बस चल मेरे साथ यह मेरे साथ ये मेरा बूट, ये एक और ब्लाइंड, रे कम से कम शो तो करानी थी यार आप के बत्ते बांटू? जी, बात ऐसी है.. ये जो खेल, आप लोग खेल रहे है ना बहुत मैं.. बहुत कुछ श्वलूली खेल रहें स्लोली isलोली और यह सोली-सोली खेल में क्या होता है, मज़ा चला जाता है लेडीज बेटे होती है, बोर हो जाती है बिलकुल पूरी मेरे पास एक खेल है, जिसका नाम है बेगम ढूंडो क्या मतलब? देखिए, यह दस, यह दस, यह रानी, यह नी, टेन, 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 वीन अब इन तीन पत्तों में, रानी जूंड़िए, बेगम, बेगम जूंड़िए, माल लगाईए, एक के दस बनाईए, बेगम जूंड़िए यह मेरा एक हजार बेगम पर आपकी बेगम बेगम फुल जा सिमसिम बेगम नी मिली, बेगम एक काम कर, दस का सो काहार, यह डिखेल बेगम भागने को तयार, पैसा फेख तमाशा देख दो देले बेगम, जूंड़िए यह मेरा हजार पेगम पर तुरायव। पेगम देलीं, पेखम देली नेखना खेलीय कमाल का है, मालिक बाल का है ये भी देला है ये तो ठीनो देले हराब निखे कर रहे हैं गुड़ीवनिंग नपाई चाग उचाग रहाई कि पुड़ीवनिगनिगो राहे शचे मायाँ वालीवनिगो पालीवनिपनिगा पाई वालीवनिवनिगा राहिवनिग्जाग पाई आचिटी ओूओआमाया खिर जोबंग घर राहिए आ डोब हमेंगल आजी गुची बुची बुचा तैनु मेनु बेकी जमाना के तुझो सदा यार हो गया के तुझो सदा यार हो गया तुझो सदा यार हो गया तुने यार मुझे माना ते सदा बेडा पार हो गया तेसा दा पेड़ा फार हो क्या तक थक थक होई मेरे दिल में अपना बनाओंगा घरी में दिल में तुने पसाया मुझे बड़ मुष दिल में तिरिधे गावाँ मेने करो तेरे राल तेरा गबरू जवाँ आणी डरो नहीं मोरी छुठनिया के समाधुआ धार हो गया देनु देनु बेटी जमाना के तुछो सा दायार हो गया अची गुषी गुझा बुझा हुक थोंबा आजी गुझी पुझी गुझा आजी गुझी पुझी बुझा बारात लाओं चाले खिल आजा पंडित बुलाओं भूलले रजा तोली मंगाओं सेजिया पिछाओं पिछाले रजा कुम्टार उठाओं फोरन उठाले रजा पर बाल लगाओं जल्दी लगाले रजा पत्ती पुछाओं अरे ना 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 जा जा इतनी नी जल्दी क्यों है पड़ी अरी छमक छलो जिद्दी बड़ी नहीं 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 मेरे नभीती के सारा बंटा थार हो गया तैनु मेरे वेची जमाना के तुझो सा डायार हो गया के तुझो सा डायार हो गया के तुझो सा डायर हो गया चलो जिवा तुम्हारी सदाखात हो गया जिते रो जिते रो बड़े भाई अभी तो मैं जिन्दा बाहर जा रहा हूँ अगर कभी मिलने का दिल चाहे तो पता लिख लो दुनिया बहुत छोटी है चोटू पर में भी छुपोगे तो बहार निकाल लूँगा कौन किसे निकालता है यह तो बाहर मिलने के बाद ही पता चलेगा वीनबात पहली बार कोई करण की जूड़ी का मिला है लगता है तुनी भी किसी मा का दूद पिया है शीवा शीवा देख लिया ना बड़े लोगों के मू लगने का नतिज़ा शीवा अपने सर पर कभी किसी का कर्स नहीं रखता मा इसका जवाब उसे जरूर मिलेगा वड़े बड़े लुड़े अबड़े एयाा प्रक्राइ़ हुशा वड़े वड़े वड़ कि वार फबगटा, इस वार खंट नुम थेना कर अजना नुम फिर खखांगा इसा जैंजे प्रण कि उलिए खबार कि जजा झाला इज प्राइश कि एना, मैं हुगा ख़ा ख़ा जोगे ले मम इसा जाएगाा कि बाहाँ राल रसे पौनाए़ विद्छा झाला बाला था सब क ey टो ओफ टिंज अ अन्ती है कि और बॉल से एंद्गर जंब लुट हई जो की माझ माख महां फ्वलेbnर थिए जूआ कि dece toward गगल झाह है कि अपटवर करफ टो कि याँ था? हुआ हई हुआ फ्टर's का रहा है करने टेडरेी पराइब ही मालत ऐसेतन शेLuश करने हlor आआòng करने ही आए करा एंदी दीक करें अधरन करें राह favorable एंदी डाओ करें कर दोल एफ एंदी 7 करें भल्णाक कर दो कर दो कुछ रहो कुछ रहो क्या बात है इसमार लंडन में कुछ ज्यादे दिन लगा दिया अंकल क्या कहूं आपसे यह सरकारी काम कुछ ऐसे होते है मैंने सरकार से का, भाई मुझे और काम नहीं चाहिए, मुझे माफ कर दो, मुझे घर जाने दो, लेकिन, कौन सुनता है अंकल, सच मानि यह सरकारी नौगरी एक किसम की सजा होती है और हम लोग अब तुम्हें एक लंबी सजा सुनाने कि सोच रहे है लेकिन मेरा कुसूर तुम्हारा कुसूर ये है कि तुम एक शरीफ लड़के हो और शरीफ कानदान से तालुक रखते हो हमें तुम बहुत ज़्यादा पसंद हमने फैसला किया है कि अपनी बेटी का हाथ तुहरे हाथ में देते हैं तुम्हें मन्जूर है क्या अंकल आप जैसे आपकी मर्जी येसलिए मुंखिन हुआ कि मैंने अपने ठाटबाट वही बना रखे हैं जो 20 साल पहले थी लेकिन इस पीच में लाखों का कलजा सर्व पहुए है अब मैं बहुर आ गया ना आपके सब करजे उतार दूँगा अब लेकिन सबसे पहले मुझे सेवक राम से मिलना है जिसने मुझे जेल पिछवाया था सुना है उसने पर बेटी के दहेश के लिए बहुत जेवर बनवाए है करान, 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 करान मेरा ही नाम करन है बोलो क्या काम है मैं पदलापुर में स्कूल मास्टर हूँ तो ये पीस हजार रुपया और जेवर मेरी सारी जन्दगी की पूंजी है इसे मैंने अपनी बेटी के लिए जमा किया है हाज मेरी बेटी की शादी है और और रंजीत उसे उठाकर ले गया है क्यों मैंने अदालत में उसके खिलाफ गवाही दे थी उसी का बद्ला लेने के लिए शायद उसने अगर बारात वापस से ले गई तो मैं किसी को मूंदी खाने के काबिल नहीं रहूँगा मेरी बेटी को बचा लो करन मैं जुन्द की भर की कमाई हुई पूंजी तुम्हें देने के लिए तयार हूँ यह पूंजी तुम्हारी बेटी की शादी में काम आएगी जाओ बारात आने से पहले तुम्हारी बेटी लगनमंडप में होगी चोड़ दो मुझे चोड़ देंगे लेकिन एक बात सनो अगर तुमारा बाप पैसे लेकर रही आया तो तुम्हारी डोली तो नहीं उठेगी लेकिन मैं तुम्हारे साथ सुछागरा तरूर मनाऊंगा है वानो तुम और क्या चाते हो इस लड़की को यहां से कोई नहीं ले जा सकता और मैं इससे यहां से ले जाने के लिए आया हुआ अगर आज के बाद ऐसी कमी ने हरकत की तो मैं तुम्हें जिन्दा समीन में कर दूँगा मेरा नाम यात रखना करन ओफ वो बात नहीं डड़ी सेवक राम की बेटी की शादी मेरी हार है और आपका बेटा हार परदाश नहीं कर सकता बेटे जंग जीतने वाले शोटी मटी रड़ाई की हार पर ध्यान नहीं देते तुम्हारी जीत निशा उसकी विका करो जा करका शील की टिनारे उसका मकान है इस घर का माले कहान है क्यों किराय पर चाहिए क्या कितने दिनों के लिए चाहिए हम हफते के लिए दे सकते हैं हमारे पास पूरे अगले महीने की booking है यह घर तुम्हारा है क्या यह वह हमारा नहीं हो सकता तप्ता लेगे गा हम तुम्हें 5000 देंगे आहा वा लबाई 5 जान लाओ अरे भाई साब मारने की क्या जुरूरत है आपके पास अगर किराय नहीं है आप मुफ्त में रह जाएए आपको घर चाहिए या मेरी जान चाहिए तुम्हारी अरडडडडडडडडहा, अरुडडडडडदड़ में? कैसी लगी कि यह चोड़ आपकल आपकल को आपकल के आपकल को मार ना इस तुझे मरने चल्बा यहां से अब मैं भागता नहीं भागाता हूँ ऐसा कि आए कर दो अब दोज़ कि आप Woah अजय को पुलिस को देकर भागता है चोर कौन है वो या तू निकाल मेरे 500 कौन से 500 रुपए शिवा यह वही आदमी है जिसने 500 रुपए लेकर मुझे तुम्हारा घर किरापर दिया था ला मेरे 500 रुपए वातस कर मेरे पास 500 रुपए हूं तुम्हें दो ना जन दो निशा इससे पहली बहुत पढ़ चुकी है हाँ हाँ और फिर इसके वज़े सो धम मिले ना तुम इस घर में आती नहीं हमारी मुलाकाते बढ़ती शायर में नाय हो क्या जी जी आमरे साथ चलो अरे उधान नहीं इधार यह तस्वीर किसकी है मेरी और मेरे भाई की बस्पन में खो गया और आज तर नहीं मिला तुम कहां रहे तो जहां सोने के लिए जगा मिल जाए वही आज से तुमें ही रहो गए यहां लेकिन किदाया पर नहीं दोस्ती में मैंने बंब उसके कमरे में लगा दिया है वो जैसे सोने जाएगा हम बंब बलास्ट कर देंगे बत्ती तो बुझ गई तो लो शिवा की जिन्दगी का चिराग भी भुझा देते हैं दोक्टर साहब यह जखम कितने दिनों में भरेंगे कम से कम तीन हफ्तर तो लगेंगे जिस तरह इस आदमी का जिसम जला था कोई और होता तो शायद इतने जखम बरदास नहीं कर पाता बहुत हमत ही आदमी है तीन तारिख है न आज? पहसला मेरे कहा जा रहे हो तुम, सुना नहीं, डॉक्टर नहीं कहा है कि कम से कम डॉक्टर रह कहने से कुछ नहीं होता, तीन अटे का खर्चा कौन देगा क्यों? यह जू रूपएं तुमने जमा किये है यह उस काम के लिए नहीं तो फिर किस काम के लिए रहे कौन सा कर्स चुकाना है तुझे कौन सा मंदिर मस्जीद बनमाना चाहता कि यह पैसा अपने उपर खजने कर सकता तू समझेगा नहीं शुवा मैं जाता हूँ तु क्यों हस्पिरा छोड़ना चाहता है अरे क्या करेगा यह रुपे जोड़कर अगर यह पैसा अपने शरी पर खजने कर सकता तो क्या मर्तब आखसाथ ले जागा अज़े जाता हुआ एक और कि पैसों को मत देखे तुझे मेरी दोस्तिका वास्ता अब तुने अपनी दोस्ती का वास्ता दहिं दिया नशुवा तो दोस्टी के नाम पर एक काम करते मेरा पोजे वह ले जाकर चोड़ तें, जहां मैं जाना क्या हूँ उसके बाद में जिन्दगी में तुझे से कुछ नहीं मांगूगा से नहीं पेञा हूँ तो जहां भी जाना चाहता है मैं तुझे जरूर लेचा लूगा, पर गन इतना याद रखना, आज से तेरी मेरी दोस्ती खात्म माँ इस कमरे की पेशिंट कहा है, सिस्टर? एमर्जेंसी वाड में एमर्जेंसी वाड? अरे एक बाल? डॉकसब, मा, मा कैसी है? शी आलाइट, वून बदल दिया है, पंदरा दिन तक गभराने की कोई बात नहीं डॉकसब, मैं पैसे लाया था पैसे नीचे काउंटर पर जमा करा देना जो, पहले मा से मिल लो मा अरे मेरे लाज मा, मैं, मैं डॉक्टर से मिलके आ, उसने बताया, तिन तवियत पहले से बहुत अच्छी है और तू बहुत जल्दे ठीक हो जाएगी, मा क्यों छुटी तसली देता है, रे पैंसर जैसी बीमारी से भला कोई बचा है एक तू है जो कमाता है, सब मुझे भेज देता है मेरी बीमारी ने तेरे सारे सुक छी लिये मैं तो एक बोश बनकर रह गई हूँ अगवान मुझे मौत भी नहीं देता मा, तुम मुझे इस दुनिया में अकेला छोड़ के जाना चाहती है अकेला छोड़ जाएगी अपने बेटे को, मा अजे, ये कौन है? ये ये तो शिवा है, मा ए, इधर आना आओ बेटा जीते रहो बेटा इकबाल, हमेशा तेरे बारे में चिथी में लिखता रहता है मेरे बारे में? हाँ बेटा ये तुझे बहुत मानता है मानूगा कैसे नहीं, मा एक ही तो दोस्त है मेरा और दोस्त भी क्या यूं समझो, साती है, भाई है सब कुछ है और मा सच पहने तो ये जितने भी पैसे में तेरी लाज के लिए भेजता रहा हूँ न ये सब इसी के दिये हुए एकबाल और देखना मा बात बात पर डारता भी मुझे तेरे घर में और कौन-कौन है बेटा? मेरी एक मा है, बिलकुल आपकी तरह एक भाई तो जो बच्वन में बिशार गया पता नहीं हमें जिन्दा है या नहीं करण बहार आजाओ नहीं तो हम पूरा होटल चलार देंगे बुस्द्रों की तरह जिन्दा जलकर खुदकशी करना चाहता है कहा करण होटल में और भी बाहर से लोग है और उन सब की माउज कर दुमिदार तू हो गया पूर्टल का टोटल जीरो हो जाए इससे अच्छा है कि मैं अपने आपको तुम्हारे हवाले कर दो उस दिन तो तू हमारे हाथों से वो लड़की बचा कर ले गया था मगर आज अपनी जान कैसे बचाएगा सभी बात नहीं बचेगा तो ले फिर अपने भगवान का नाम मेरा भगवान तो मेरी रोटी है करान पानी थोड़ा पानी पीलूं पीले अज तुने करन की जिन्दगी बचा कर उस पर बहुत बढ़ा अथान किया है करन की नहीं मैंने तो अपनी जिंदगी पचाई हैं तेरे बिना मेरी जिंदगी मेर खा ही क्या है अरे मेरी जिंदगी का क्या फरोसा मैं तो रोज पहलु में मौत लेकर सोता हूं और मौत लेकर जागता हूं मेरे होते मौत की नहीं जिंदगी की बात कर क्यों सुहागन बनने से पहले विद्वा बन जाना चाहती है क्या बात करता है जीएंगे तो करन के साथ मरेंगे तो करन के साथ ऐसा ऐसा तो फिर जा अपनी माँ को बोलते आते मंगल को तु दुलहन बनेगी ओ करन अब जब तक मैं तुम्हारी मां से नहीं मिलता छुटकी से तुम्हारी शादी नहीं होगी रामभरोसे जी ने तो बोल दिया, छुटकी से शादी करना चाहता है, तो अपनी मा को ले के आ, मैं मा को कहां से ले के आओंगा बगवान, तुई कोई रास्तर दिखा दे, तुई भेज दे किसी को, भेज दे भेज दिया, परमात्मा ने मेरी सुन ली, मा, क्या, परमात्मा तुम्हे मेरी शादी के लिए भेजा है, क्या, हाँ, निशा को मेरे लिए भेजा है, मेरी शादी के लिए, तिरी शादी, हाँ, हाँ, मेरी शादी, वो मेरा होने वाला ससुर है रामभरोसे होटल का मालिक, वो उससे पहले वो मेरी मा से मिलना चाहता है, अगर निशाथ थोड़ी देर के लिए माँ बन जाये तो ने? ये कैसे हो सकता है? हो सकता है मुझ्य हो शकल बिल्कुल मेरी मा जैसी है, ममी तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है तो कोई किसी की माँ बनने को तैयार नहीं होता, अब तुझे खुद ही कुछ ना कुछ सोचना पड़ेगा नमस्ति जी, नौस्ता जी, राम भरुस्त जी आप ही है न, जी हाँ आप इकमाल सिंह की माँ था जी है पहचान लिया आपने, मैं अंदर आ सकती हूँ हाईए, आईए, आईए, वाँ, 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 विद्वा होने पर भी आप ऐसा सिंगार करती है क्या करें? जब से प्रेम रोख देखा है तो हमें भी ऐसास हुआ कि हम विद्वाओं को भी जिन्दा रहने का रख है आपकी शकल आपकी शकल बिलकुल इखमार सिंसे मिलती है हाँ बेटे मापे जाते है न और बेटी बाद पे मेरी बेटी बिलकुल मेरे पे गई है तर क्या उसका कद भी आपी की तरह अजी कद को छोड़िये कद की बाद को मैंसे कद से कुछ होता भी नहीं एकबाल के पिता है न वो भी बड़े चोटे कद के थे पहले पहले तो मुझे बड़ी तकलीफ हुई उसके बाद मैंने निभा ली और आप खुद ही सोचिए आपके बेटी और हमारी कितने अच्छी नहीं हाई आई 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 बैटिय बैटिये बैटिये देखिए आप चिंदा मत कीजिए मेरी बैटी बिलकुल आपको तकलीफ नहीं देगी आप बिस्तर पर बैट कर सारी जिन्दगी हुकमत कीजिए हाँ हम हकुमत क्यों करेंगे अगर हम बिस्तर में रहेंगे तो वह हमारे साथ बिस्तर में रहेंगी हम उस एसकिले में लस Clies हो डिम आप लुच्व हे त angef करता है लेकिन जिए यह यह वह विख नहीं तोर आफ आफ नहीं करता है यह नहीं प्रत एक आप सिर्फ वो धो आप यह वह जी स्वाल कि एकड़ी है लिए … हमारा दिल कितना बेचैला प्रपढा रहा इंट चल कि लिए श्युक्टी मार ने कोन आया है एक वार्यार पानुची नमस्ते यह क्या कर रही हो तुम तो ह européरों में नहीं तूम तू हमारे जिगर में रहती हो हमारी जिगर की टुकड़ा हो, कितनी प्यारी लग रही हो, तुम्हें नजर न लग जाये, हाँ जी चातर तुम्हें चुम्ती रहूं... बेटी... बेटी, जा उधिकरी चाय बढ़ा के लाओ मैं चाय छोड़ सकती हूँ, लेकिन इसे दूर नहीं रह सकती कोई बाधनी, मैं बना कर लाती हूँ चाय चाय बशादी जोटना चूप नमस्ते मैं अंदर आ सकती हूँ आ या! आप यह राम भरोसे जी हाना इी? जी हां मैं हूँ मैं एकबाल की मां हूँ जबा साउड रा सलो ने पसंते हाँ, लेकिन एक बाल निताप पर ही गया है अच्छा जा जा जा, बेटा हमेशा बाप पर जाता है, जी, और बेटी माँ पर एक बात पूछो, पूछे न, एक बाद सींग बाद तो एक ही था डा, क्या मतलब? मेरा मतलब ये है कि Iqbal Singh के बाप की दो पतनिया थी ठीक वो कभी अचनिकर सकते थी आप कैसे बहकी बहकी बात इंख कर रहे हो जी मैं बहक जाओंगा आप बैठिये अब बैठिये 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 मैं भी आता हूँ आप भी Iqbal Singh की माता जी है बाब, बाब, क्या पहचाना आपने? सारे गावगवाले कहते हैं, मेरी और इकवाल की शकल बहुत मिलती. क्यों नहीं? बेटा हमेशा मापर ही जाता है. मापर नहीं, बाप पर. कुछ भी हो. देखिए, एक माता जी ये बैठी है. दूसरी माताजी आप है, तीसरी माताजी अंदर बैटी है, आप तो मुझे वो भी नकली मालम होती है, मैं उसे अभी लेकर आता हूँ अगर पहले मालम होता तुम आ रही है तो मैं मा नहीं बनता कुछ भी कहो, तुम लग बहुत अच्छी रही हो, चल चूटी मैंने सूचा तुम्हारा दोस्त है, कहीं तुम बोरा न मान चाह, इसलिए मैं चली आए आए, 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 छोड़िये ना कलाई मुझ जाएगी यह देखिए, मैं अभी पुलिस को ब्राकर लाता हूँ, यह मेरे साथ धोगा है, मेरी बेटी के साथ धोगा है नहीं, नहीं, रामभरुस्ची, यह धोगा, यह धोगा नहीं है, रामभरुस्ची जी, यह तो हम दोनों की महबबत के इमताहन का नतीजा निकला, देखिए हमारी महबबत इतनी पाक है, कि हमारे दोस्तों ने भी अपने कीमते वक की कुर्बानी दे दी, अब यह शादी हो जुबान दे चुके मैं भी किसे को जुबान दे चुके ही उन्हें वो और शादी होगी तो शिवा से है रो हमारा फैसला सुनती जा बेस आखी के मेले पर तमाम काउवलों के सामने हम तुमहरी और रंजीत की शादी के ऐलान कर रहे ठाकूर साब का फैसला जानने के बाद अज इन फुलों के साहे में काड़े चुप रहे निशा बेटर यही है तु मुझे फूल जाओ तु मुझे भूल सकते हो मेरी बात कुछ और है निशा मोहबत की मज़बरी क्या माने रखेगी जब तुम्हा निशादी के ऐलान होगा ऐलान होती ही निशा भाग कर सब के सामने तुम्हारी बाहों में आ जाएगी निशा हाँ शिवा महापत करने वाली टूट जाते हैं मगर जुकते नहीं पंड़ जी जानते हो मैंने तुम्हें या किसली बुला है देखो इस पुड़िया में भ्योशी की दवा है इसे तुम माता के परशाद मिला कर मेले में निशा को खिला देना हो नहीं लेकिन लेकिन कुछ नहीं पंड़िची अगर तुमने ये काम नहीं किया तो तुम ये विसाखी ऊपर जाकर ही मनाओगे वो भी अपने बच्चों के साथ में पूजा खत्व हो चुकी है और अब खामदान की रिवायत को काईम हटते हुए इस साल भी हमारी तरफ से सारी जनिता में देवी की पूजा का परसाद बाड़ा जाएगा इस से पहले कमेले की कारवाई शुरू हो इस खुशी के मौके पर हम आप सब को एक खुशखबरी देना चाहते हैं अगले इत्वार को हमने अपनी बेटी निशा की शादी ठाको रनवीर सिंग के बेटे ठाको रंजी सिंग से टैगी एलान होते ही निशा भाग कर सब की सामने तुम्हारी बाहों में आजाएगी हुआ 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 है हाए आखों में तेरी जादू सांसों में तेरी खुश्बू बातों में वो कशिश है दिल पे रहे न कावू तेरे शबाब के हैं चर्चे जहां में हर सू मनजूर है मुझे भी सबसे हसीन है तू तू रत के जैसी तेरी सीरत मगर कहा पुस्ताखी माप हो ऐ जाने जहां पुस्ताखी माप हो जाने जहां जाने जहां जाने जाने जहां पुस्ताखी माप हो ऐ जाने जहां पुस्ताखी माप हो मौसम के जैसे देखे सौरंग मैने तेरे कल शाम तू जुदा दे कुछ और है सवेरे शबनम समझ के तुझको उमली से जब खुआ है शोला है जाने मन को महसूस तब हुआ है इसे कहें ये मुश्किल गुश्मन है अपना ही दिल कोई भी दोर इस पे चलता नहीं यहाँ घुस्ताखी माफ हो है जाने जहाँ घुस्ताखी माफ हो जाने जहाँ घुस्ताखी माफ हो है जाने जहाँ घुस्ताखी माफ हो क्यों मिगा ही नक्सुरा बस्त नजरों की कसम मैं मेरी जाने वपा तुसको आहों की कसम मैं तो था एक पावारा तेरी जुल्फों की कसम तेरी चाहत ने मारा तेरे जल्भों की कसम आज खामोश न रहे तुस्त होटों की कसम दिल में जो बात है चहे तुसको बातों की कसम प्यार बदनाम न हो बाक्षे जज़गों की कसम सर पे इल्जाम न हो अपने सिज्टों की कसम आभी जा पात मेरे बर्चे अश्कों की कसम मैं भरोते हूँ तेरे तिल के रिश्टों की कसम कहता है ये दिवाना अपनी पसम निभाना गुष्मन बना जमाना है अपना इंतहाँ खुस्ताफी माफ हो जाने जहाँ खुस्ताफी माफ हो पुर्पत के दुश्मनों का रखे खुदा सलामत सबकी जो खैर मांगे मैं भुद्वा खुबत नाराज में तुबस्ते कर मैं खका नहीं हूँ सुनने मेरे धिल बर मैं बेवफा नहीं हूँ अपनों से नहीं उते किस तरह खुद्वा गुस्ताफी माफ हो ए जाने जहाँ गुस्ताफी माफ हो तोड़े जो हर नशे वो वो यार की सदा है दुनिया को जो भुला दे वो प्याज का नशा है ए जान हा तेली बेजर पे बंधा कफन दे अपने पियाते मिलने खुझ ही चली दुलहन है दिल दार का इशारा छोड़ा जगान सारा मेरा सनम जगाने दुनिया मेरे वहाँ गुस्ताफी माफ हो ए जाने जहाँ गुस्ताफी माफ हो जाने जहाँ जाने जहाँ गुस्ताफी माफ हो जाने जहाँ गुस्ताफी माफ हो जाने जहाँ जुस्ताफी माफ हो है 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 चिल्लाओ कैसे नहीं मेरी आखों के सामने वह निशा को अपने साथ ले गया और मैं कुछ ना कर सका अगर अगर उस वक्ता मुझे रोकते नहीं तो मैं उस राम जादे शिवा को जान से माड़ा डलता और खुद आंसी भी चलते प्रंजीत बेटे कामयाब आदमी के पास जवानी की गरम जूशी के साथ बढ़ाबे की धंडी सोच का होना भी बहुत जुरूरी मैंने शिवा की म हुआ है हुआ है हुआ है उटाल है हुई दोलाजे! कर दोलाजे! कर दोलाजे! फुईयुई! ऑ्य... चार वज़िए fuckin! मैंना गयारम्न आई रुईयार थैंना गयार्वал मैंना टेता हैा। कर ओॉँए! करण! करण! नहीं करण हूँ, क्या हुआ? मैंने बचाने की बहुत कोशिश की लेक्या, वो सोना को सबरदस्ती कौन? कोई, शिवा नाम का आदमी था शिवा सनो, इस गावमें शिवा नाम का कोई आदमी रहता है शिवा? इस गावमें इस नाम का कोई आदमी नहीं शिवा, इस गावमें तो शिवा नाम का कोई आदमी नहीं रहता पीने के लिए पाने मिलेगा माजी पाने मिलेगा हाँ हाँ बेटा पानी क्यों नहीं मिलेगा खाली पेट पानी नहीं पिते पहले रोटी खालो बगर यह तो मुझे लगता कि आप अपने बेटे के लिए ले जा रही है तुम भी तो मेरे बेटे जैसे हो एक तुम खालो एक वो खालेगा लो परदेशी हो जे क्या काम करते हो तलाश किसके तलाश एक आदमी है शिवा उधार की जिन्दगी जी रहा है माजी मगर कब तक जिस तिन मुझे मिल किया क्या किया है उसने जो किया है उसने उसके लिए उसे पच्टाने का मौका भी नहीं मिलेगा मेरा नाम करन है और करन से तुश्मने करने वाला आज तक जिन्दा नहीं बचा है यह शिवा के अब दिन पूरे हो चुके है लाई पाने पुलाई अगर यह शिवा तक पहुंच गया तो उसे मार ठलेगा धन्यवाद माजी सुना है शिवाज सी गाउं में रहता है आप जानती है उसे हां कहां रहता है वो ने ने रहता था पहले रहता था अब तो वो पहाड के उस बार चला गया शुक्रिया माजी आज आपके हाथों रोटी खाकर मुझे ऐसा लगा जैसे अपनी मां के हाथों बनी रोटी खाई हो आप मेरे लिए द्वा करना कि मैं अपने इरादे में कामयाब हो जाओं मैं जाप आप में कृफंब हो यूरौ प hoc início साली हो प Orthodox जिते के चूरौ पूरौ अंदया हूए wczeि椪 डिते कर देम दितों दो मुझ बच्वाई कि बू niye vos axes? झाल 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 मुझे माफ करते भगवान, मुझे से बहुत बड़ा पाफ हो गया, अपने बेटी को बचाने के लिए मैंने उसे मौत के मुँ में भेज दिया, आखिर वो भी तो किसी मा का बेटा है, उसे बचा लो भगवान, उसे बचा लो, झाल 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 आपने तो खीकी रास्ता बताया था मैं ही गल्टी से बच्किया गिया या शायद मां के दुआ ने मचे बचा लिया कि शिवा है घर पर नहीं क्यों आपकी बातों पर एतवार करने को जीच आता है घर पर नहीं तो कहीं न कहीं ज़रूर होगा नेरी जिंदगी में अपसर शिवा का इंतजार है वह जा कहीं भी होगा गरनों से ढूलने कालेगा कौन था मा? कोई नहीं तू कहां जा रहा है? मैं जा बाहर जा रहा हूं नहीं नहीं देखने रहा मसम कितना खराब है थोड़ी दिर में बापस था जाओंगा कह द्या ना तू जहां से बाहर नहीं जाएगा पर क्यों? बीटा मा कभी तो अपनी मा का कहना मान लिया कर तू ऐसे क्यों कर रही मा तेरा हुकुम सर आंको पर चल नहीं जाता आप तो खुश मा ओ मा मैं जाकर फसल दख कर आता हूं राच जितनी बारिश हुए उससे तो लगता है के शिवा बेटा मेरा दिल बहुत डर रहा है तुखेतों पर मच जा क्यों क्या बात एक आदमी कल से तेरी पुश्टाश कर रहा है वो तेरी खुन का पैसा है कौन है वो कोई भी हो तू नहीं जाएगा अरे मा पता तो लगाने दे आखिर कौन मेरी जान लेना चाहता है शिवा उसके आंखों में खुन उत्रा हुआ है खुन तो मेरे जिसम में भी है मा देखकर तूआँ कौन ऐसा माई का लाल है नहीं तुझे मेरी कसा तु मेरा मामु देखेगा मा पेटा तेरे सिवा मेरा दुनिया में कोई नहीं मैंने जिन्दगी में बहुत कुछ खोया है अब तुझे नहीं खोना चाहती लग मेरे सर पे हाथ और कसम खा जैसा मैं कहूंगी वैसा ही तू करेगा मा बहुत करे तू करेंगी ृ। वडिख शिपक् her Willie seeking करेंगी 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 क करेंगी करत करेंगी करेंगी सासुार्योण 750 धन्य ओच नहीं करनावी व сам व! कि शिवा की मां को करन का सलाम कि भगा दिया ना आपने वही किया जो एक मां को आपने बेटे के लिए करना चाहिए आज आपके ममता देखकर मशे भी अपने मा याद आ गई और उसी ममता की कसम शिवा अप मेरे हाथों से बच नहीं सकता नहीं नस नहीं आज में कुछ नहीं पी सकती आज मेरा करवा चौद का वरत है मां तु करवा चौद का वरत रखती है इसका मतलब मेरे पिथाजी जिंदा है मां कहां है वो कौन है तुने आज तक मुझे बात चुपाई क्यों मुझे क्यों नहीं बता तुने मां क्या बता थी उन्हें तेरी नजरों से किराते थी यह बता थी के दूसरी ओरत के लिए मुझे घर से निकाल दिया दूसरी ओरत मां मेरे पिथाजी का नाम क्या है कहा रहते हैं वो मां बोल मां तुझे मेरे सर की कसम है मां बोल थाकुर साहब बाहर आईए थाकुर साहब बाहर आईए थाकुर साहब तो यह है जिसकी वजह से मेरी मां को बे घर किया गया था मां इसे एक कान हो तुम और यह तस्वीर की उतारी है तोड़ने के लिए ठाकुर साहब इस प्यार और शवकत का बहुत बहुत शुक्रिया लेकिन मैंने अभी तक आपको इस बात का हक नहीं दिया कि आप मुझ पर हाथ उठाएं मैंने तो सिर्फ एक तस्वीर का शीशा मैने किसकी बात कर रह 又 उस जूर्म कि जो आपने 25 साल पहले किया ता ऐसा जूर्म नई बीवी के ष्वागत में अपने पहली बीदा को अपंपछा से निकाल देना क्या यह जूर्म नहीं अपना दिल लोशन करने के लिए अपने घर के चराक को अंधेरों में जोग देना क्या ये जुर्म नहीं अपनी खुशी के लिए अपनों की हसिया चीन लेना क्या ये जुर्म नहीं तो मुसके बैटे हो क्यों अपना बेटा कहते हुए शर्मा आती आपको अब मैं भी अपने आपको आपका बेटा तभी कहूंगा जिस दिन मेरी माँ को उसका हक वापस मिलेगा मैं उसे लेकर आ रहा हूँ ठाकुर साब अगर वो इस घर की मालके नमानी गई तो आपके खून की तसमें ठाकुर साब मैं आपकी हमेली को नियू से उकार कर हवा में उडा दूगा अंसी आपका जडा कर ठाकुर से लेजके को अ बाहँ делать अब दर्द कैसा है दर्द कम है एक गयर अंजाने आदमी के लिए आपने जो कुछ किया उसे जिंदगी भार ये दिल भुला नहीं सकेगा अब मैं चलता हूं नहीं नहीं अब ही नहीं जब ये बट्यां खुल जाये तब अच्छा आप कहीं बाहर जा रहे हैं मुझे किसी की तलाश है बहुत दिनों से ठून रहा था तुझे अच्छा तो वो तुम थे हाँ वो मही था पता वो लड़की कहा है कौन सी लड़की जिसे तुम मेरी पीट पीछे उठा लाए थे लड़की मेरे हवाले कर दो लड़की का बहाना चोड़ अगर जेल का धुड़ा इसा पूरा करना है तो यह पिस्तॉल फेक और तेख मर्द की मर्दानगी झाल खर बियंग झाल है उहीं है लुए आओट! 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 कर दो जूसा कर दूस बढ़ा कर दो झैए रखा डब कर दो बारी आए इट ए ए उ पु मार्टी जूड़ बारे AO C moment करान रुक जा तुम दोना भाई हो मैंने ऐसा कोई काम नहीं किया बोड़े भाई जिसके मुझे तुरी नस्रों में श्र्विन ना होना पड़े पर वो खाना क्यो निकाती क्या मालूम साथ कल से चब्बी में खाना ले जाता हूं उठागा बार फैंक देती है हर बग चिलाती रहती है मुझे छोड़ दो मुझे बाहर निकालो ठीक है तुमाँ मेरे साथ मैं देखता हूं से कर दो अ बाल याँ कर दो कर दो कर दो कर दो कर एक कर दो। आज पहली बार ठीक जगह पर आए हूँ, मुझे माफ कर दो, रंजीत, मैंने तुम्हें गलत समझा, वो शिवा, वो सोना को उठाकर ले गया, यह ले, डैरी ठीक कहते थे, दोस्ती हमेशा बराबर वालों से ही करनी चाहिए, तुम मुझे माफ कर सकते हो, निश्या, डार्लिंग कैसी बाते कर रही हो, I love you, darling, I love you, और इस खुशी में हम दोनों मिलकर पिएंगे, तुमा केली नहीं, मौन से, इस्क्यूज में, हम तरह बिजी हैं और हमें डिस्टब नहीं करना, अगर हम बुलाए तो भी नहीं मौन से, तुमा कर रहीं झालल con कैना, यूद्या, दे क्षक्या, जूदा आटव son प्लाइ, बलाइ, प्लाइ, बलाइ, कर दो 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 प्याप प्याप प्यापोमाब प्राव प्राव सान् है जाम हमारे है आज सभी ज्याले नाम तुमारे है प्यास तुमारे है जाम हमारे है आज सभी ज्याले नाम तुमारे है कुलां बाइबा, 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 कुलां बाइब कर दो कर दो कर दो जड़के ना उच्छेवा अयता ना शानूंगे कि अपनल कार जलुः त्चिन सचिधाउंगे जड़के ना उच्छेवा जड़के ना उच्छेवा कर दो तो रहायालनुगी, पुछ्षिर का आधी जलुभा, दूझे प्रकति आदूंगी, पुलंबाप्यबा, पीकश लंबाप्यबा, पैक्श लंबाप्य भश्विभा, पुलंबापैबाप्य। अस्लेकर स्द centralized स्ब्सकार कहालोणं। कि लुख से रट जा फंठ उलान प्लान फ gezॉल कि लुख से आटर कोम पुख से हुख से वाज canyon पुलान प से प हूई से तर छुख से तर जुख साल कि लुख से आट कोम पूई chin बन्सी का कहा जो जारूद आप जारूेश भाल्सेंग, सुर्देन, तागरू हराम जादो बलड़किया भाके उरका पीसे घरो जड़ दाइख कि अढ़े हो जार कि हम हिए baik भाल को कि मित जादों हिए गार चार कि अढ़िश wow झालत है. झाल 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 परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं थाकुल साहब, निशा जी नहायती समझदार लड़की है, और फिर उसे लापता हुए सिर्फ दो ही दिन तो हुए है, आपको याद है, पिछली बार वो पूरे छे दिनों के बाद मिली थी, और वो भी एक शिकार के पीछे, पिछली बार वो इस बार में बहुत फरक है थानिदार साहब, यह निशाकती शादी ठाकर रणवीर सिंग के लड़के रणजीत, यह तस्वीर, यह बहुत ही मशूर बदमार्श रणजीत की तस्वीर ठाकर साहब, जिसकी जिन्दगी के आधे दिन चेलों और हवालातों में कटें, क्यूं, क्या वात ठाकर साहब? उठालो ठाकर और गिन लोँ, तुम्हारे यहां जान की कियमत सिर्फ पांच हजार रुपए है न। इसलिए तुम्हारी जान लेने से पहले हम तुम्हारे जान की कियमत चुकाने आये हैं। क्या पकॉस करें हो कौन हो तुम हम कौन है यह आपका पाल तो खुटा आपको बताएगा ताकुर साहब यह दोनों उस मजदूर लीडर काली चरण के बेटे हैं हाँ और बेटे अपने बाप के खून का हिसाब चुकाने आए है हाट हाट आज तो नहीं मार सकता यह यह मेरे पती है बेटा तो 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 एकबाल का दोस्त है ना तो मेरा एकबाल है तो अपनी मा की अपनी मा की मामदा सिंदूर मिटाएगा नहीं बेटा नहीं इन्होंने जो कुछ किया है इन्हें माफ करते मेरे खादिर माफ करते बेटा मैं तेरे आगे हाट जोड़ती हो इन्हें माफ करते नहीं माजी, खुन कभी माफ ने किया जाता, इसने हमारे पिता को हमसे च्छीना है, हमेसे इसकी जिल्दगी च्छीनने दे नहीं करन, एक सुहागंता सुहाग च्छीनने का तुझे कोई हक नहीं जिसने मेरी मा का विद्वा बनाया है, मैं उसे जिन्दा नहीं चोड़ूगा क्या यहीं इंसाफ है तेरा, तु दुसरों को जिन्दगी नहीं दे सकता, पर तेरे पिता जी ने दुसरों के लिए अपनी जिन्दगी दे थी मैं विद्वा होते हुए भी उस देवका की याद में हमेशा सुहागन बनी रही पर ये देवी तो सुहागन होते हुए भी आश तक विद्वा बने रही तो अगर इसका सुहा गुजारना चाहता है तो पहले तुझे अपनी मा के खोन का बलिदान देना होगा क्योंकि विद्वा होने का दर्द तू नहीं तेरी मा समझ सकती है चला चला गोली चला शीवा मैं आपने किये पर बहुत शेमिन्दा आज तक मेरी आखों पर एंकार का परदा बढ़ा रहा मैंने हर किसी को गलत समझा आज मुझे पता चला जिससे मैं अपनी बेटी की शादी करने जा रहा था वो के मीना यहां माजूद है ठाकुर साहिब क्योंकि उसे निशा के साथ साथ आपकी सारी दौलत भी चाहिए अब आजी करुक्रा करुक्रा के अबसा गजी करुक्रा के कंदा। मैं आपकी साथ अपकी साथ मुझे भी चाहिए कर दो दो कर दो कर दो जो कि प्रॉप गुजल को दो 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 जो दो जो चम रहा है हुआ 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 हुआ! नजए ठीचल नGen्य प्रेखत अधर को यासे! तो इंसान नहीं शायतान है ठाकुर। तो ने अपनी जिन्दगी में एक भी नेक काम नहीं किया। सिर्फ जुल्म जुल्म किया। अपने खुन तक को नहीं छोड़ा दो। में इस कमीने उनने तो उसे धक्के मारमार की घर से निकाल दिया था। आज तरी जानन बचाती तो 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 ने कितना बड़ा न्याय किया। अल उसने क्या मूँ दिखाएगा उसे। क्या मूँ दिखाएगा उसे। मा, शिकर मत कर। पेताजी को कुछ नहीं होगा। यह क्या है बेड़ा? माम, निशा की जान खत्रे में है। हाँ! जाकुर साथ के पास हमारा पेगांग पहुंच गया होगा। अब थोड़ी धर में यहाई खली कॉपनर आएगा। और उसमें से एक पेट्टी किरेगी। क्या किरेगी। पेट्टी! और उस पेटी में तरोड उर्मे के जिवरात होगे। तब हम धाकुर साथ की उस पेटी और धाकुर साथ की इस पेटी को लेकर यहां से निकल जाएए। और पीजे छोड़ जाएए शिवा को! किसको छोड़ जाएए? शिवा को! और शिवा के चिसल में टुकले हवा में कैसे उड़ेए? कैसे उड़ेए? हाँ! हाँ! हमने इस खाटी के चारो तरफ पम बिचा दिया है और जो भी इस खाटी में आने की कोशिश करेगा वो खुदबाखुद मौत की आगोश में सो जाएगा क्या हो जाएगा? सो जाएगा! हाँ! जिन्दगी और मौत तेरे हाथ में नहीं है रंजीत मत भूल मारने वाले से बचाने वाला बहुत बड़ा है आज यहां बचाने वाला कोई नहीं जाने मन आज यहां सिर्फ मारने वाला है इतना खमंड मत कर रंजीत तुझ जैसे राक्षिस का नाश करने के लिए भगवान इन पत्थरों से भी प्रकट हो सकता है हाँ! सुला तुम लोगोले आज इन पत्थरों से भगवान प्रकट होगे क्यारवान आज तुम्हारे जितने भी भगवान है उन सब को बुला लो वो इस राक्षिस सा कुछ नहीं भी गाड़ सकते है स्टमने हमसे ना टकराना अपनी खैर मनाना हमसे है जमाना तेल नहीं आरा ना संब लिटाना हमसे ना टकराना हमसे है जमाना अपनी है रुम नाना हमसे है जमाना कि प्त करता को तू खून से चला ले दिये मगर होगा ना उजाला जाएगा जाते दुनिया जहां से होगा ना रोने वाला तू खून से चला ले दिये मगर होगा ना उचाला जाएगा जासे दुनिया जहां से होगा ना रोने वाला दिलियों से बनी हो आज़ों में आज़ कोई नहीं लगा सकता जो दिया आज़ियों में पदलता है उसे बोई नहीं बुझा सकता तू रब से अंजाना हो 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 हमसे ना तक दाना हमसे है जमाना अपनी खैर में ना ना हमसे है जमाना खेल नहीं आज़ा ना तक हम बाम में ना ना हमसे ना तक दाना हमसे है जमाना अज़ बाम में हुआ हुआ हुआू प्ट अर्ग करना गार है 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 बड़ा बेशरमा ठीट है तो गोली खाकर भी बच गया है लेकिन आज नहीं बचेगा है पांदा इसे भी इसके यार के साथ मेरा बाप भी कितना बेवकूफ है तो से यह नहीं मालूम कि जब तक तू मेरे पास है उसकी सारी कि सारी दौलत मेरे हाथ में है जोड़ता मुझे जराफ इन खरामजादों के इस घाड़ी के साथ उलादों अर्यआप अर्यआप गटिया बाप की घटिया उलाद लड़की खुद उठाकर ले जाते हो और नाम लेते हो शिवा का मेरे ही भाई से मेरी दुश्मनी कराते हो तुझ जैसे कुट्टे का जीना ठीक नहीं है अर्यआप जर जर डोजे capital one में चॅटके हमत हाना यह सब परम निचे मैं में आरे हो ने प्रेखके अपनीटां अपमा तर फिा में आरे हो कर जब चर सते हुर्ट कमीने चौर्थ कर दो कर दो अभाइ अचकटू और फार्ट, इस दोगने बाँ ग्रत दोग में तोग जढ खूए खूआए। इपोल ।ॉच सुंग इंग मैं यार यार मैं घृके अख़ी है। कि कि माज़ा गात ही तुकूद जाने करने वाला सुछा नावाला अवर तूकी कि अ पत्की करती है। इससे पहले यह बता शिवा कहा है शिवा वो शिवा तू ठीक है न पिल्कुल ठीक है हमसे है जमाना नहीं बैटी जमाना हमसे नहीं जमाना जमाने वाले से है शिवा बेटे हमने माफ करता हमने तुम्हें गलत समझा तो गलती सुधार लीजेना इन दोनों की शादी कर दीजेश शादी होगी और बड़ी धूम-धाम से होगा अजी साब शादी तो एक बार हमने कीती क्या धूम थी क्या धाम था कहीं राधा थी कहीं शाम था कहीं सीता कहीं राम था हर जबान पर हमारा ही नाम था